Hello everyone, welcome to our channel. आप सभी एसएससी कैंडिडेट्स के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। फाइनली SSC CGL 2022 का जो नोटिफिकेशन है वो अभी अभी एसएससी की ओर से रिलीज़ कर दिया गया है, जिसमें कि 20,000 प्लस वैकेंसीज हैं इस बार। और आपका जो क्रूशियल एज जो जिस डेट से काउंट किया जाएगा वह आपका 2 जनवरी 2022 का लिया गया है। साथ ही साथ एक चौंकाने वाली खबर है, आपका जो SSC CGL के इस बार का एग्जाम पैटर्न है वो पूरी तरह से बदल चुका है। यानी कि आप सभी कैंडिडेट्स के लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि आपको जो एग्जाम पैटर्न है वो फाइनली चेंज कर दिया गया है एसएससी की ओर से। तो आप लोग वीडियो में बने रहना। चलिए फिर हम लोग वीडियो की शुरुआत करते हैं। जो लोग चैनल पे नए हो उनसे रिक्वेस्ट है, यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके शेयर करना। चलिए हम लोग चलते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे। हम लोग SSC CGL के ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे आ चुके हैं। आप लोग यहाँ पढ़ सकते हो notice combined graduate level examination 2022। अब यहाँ पे एग्जाम के लिए आप लोग जो फॉर्म अप्लाई करोगे उसका जो डेट है आपका 17 सितंबर से लेकर 8 अक्टूबर का है। आप लोग लास्ट डेट का वेट मत करना, जल्द से जल्द अप्लाई कर देना। आपको जो एग्जाम है टीयर वन का वो दिसंबर 2022 में होना है, जबकि टीयर टू का जो एग्जाम है उसका भी फिलहाल डेट डिक्लेयर नहीं किया गया है। यदि मैं यहाँ पे अदर पोस्ट की बात करूँ तो आप लोग देख सकते हो इन सभी पोस्ट का जितने भी ग्रुप बी के पोस्ट है उनका जो एज है यूआर कैटेगरी के लिए वो अप्रॉक्स थर्टी ईयर रखा गया है। आपका थर्टी बहुत सारे पोस्ट में क्रॉस नहीं करना चाहिए और कहीं-कहीं आपको बत्तीस एज तक भी दिखेगा। लेकिन ग्रुप सी पोस्ट जितने भी होते हैं यानी कि अट्ठाईस सौ और चौबीस सौ ग्रेड पे के जितने भी पोस्ट होते हैं यानी कि ग्रुप सी के, उसके लिए जो एज है वो अठारह से सत्ताईस का है। अब यहाँ पर यदि मैं आपसे शेयर करूँ कि एज जो है वो कब से काउंट किया जा रहा है, उससे पहले मैं आपको वैकेंसी यहाँ पे बता दूँ। देखो इस बार जो आपका वैकेंसी है अप्रॉक्स वो आपका ट्वेंटी थाउजेंड vacancy है, यानी कि आप लोग देख सकते हो इस बार निश्चित रूप से एक नया कीर्तिमान एसएससी की ओर से रच दिया गया है, क्योंकि ट्वेंटी थाउजेंड vacancy आपने देखा होगा बहुत साल पहले, कई वर्ष हो गए हैं इतनी वैकेंसी देखे हुए SSC CGL में। इस बार आप लोग देख सकते हो वैकेंसी कितनी ज़्यादा है। और यदि मैं यहाँ पे वैकेंसी ट्वेंटी थाउजेंड आपसे यहाँ पे क्लियर कर चुका हूँ। और यदि मैं एज की बात करूँ तो देखो एज लिमिट क्या है, तो एज लिमिट जो है इस बार जो काउंट किया जा रहा है आपका वो एक जनवरी दो हज़ार बाईस से काउंट किया जा रहा है। इसके लिए छात्र डिमांड भी कर रहे थे और यहाँ पे एक जनवरी दो हज़ार बाईस से इसको काउंट किया गया। अठारह से सत्ताईस वाले जितने भी कैंडिडेट हैं वो उनका जो जन्म है वो दो जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे से पहले का नहीं होना चाहिए। ये आपका यूआर कैटेगरी का एज है। उसके लिए रिलैक्सेशन आप लोग जानते हो एससी और एसटी कैटेगरी को पाँच साल का रिलैक्सेशन एज में दिया जाता है, ओबीसी को तीन साल का दिया जाता है। बाकी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो अदर कैटेगरी का क्या यहाँ पे एक्स सर्विसमैन सब का सारा कुछ आप लोग देख सकते हो। और यदि मैं यहाँ पे एग्जाम पैटर्न की बात करूँ तो आप लोग ध्यान से समझना।
देखो, यदि मैं एग्जाम पैटर्न की बात करूँ तो आपको यहाँ पे चेंज उसमें दिखा है। टीयर वन का जो आपका एग्ज़ाम है वो उसी वे में है, जबकि टीयर टू का जो एग्ज़ाम है उसमें यहाँ पे डिफरेंस दिखा है। तो देख सकते हो यहाँ पे 13.7 में यहाँ पे देखो scheme of tier one examination, यानी कि टीयर वन का जो एग्ज़ाम है वो सेम रखा गया है, यानी कि एक घंटे में आपको 100 सवाल सॉल्व करने होंगे और 200 मार्क्स के पेपर होगा। यानी कि आप लोग देखो 25 सवाल रीजनिंग के 50 मार्क्स के, 25 जीके के, 25 मैथ्स के और 25 इंग्लिश के, यानी कि कुल मिलाकर आपसे 100 सवाल पूछा जाएगा और वो जो मार्क्स है वो आपका 200 का है। और यदि यहाँ पे मैं ऑब्जेक्टिव टाइप का आपका एग्जाम होगा और यदि यहाँ पे मैं टीयर टू की बात करूँ तो टीयर टू का जो आपका एग्जाम का पैटर्न है वो पूरी तरह से चेंज हो चुका है। आप लोग यहाँ पे देखो इस बार इसमें पहले क्या हो रहा था टीयर टू में, आप लोग जानते होंगे पहले आपसे 400 मार्क्स के पेपर लिया जा रहा था टीयर टू में, जिसमें कि इंग्लिश का जो सेक्शन है उससे 200 सवाल पूछे जा रहे थे 200 मार्क्स के, जबकि मैथ्स के आपसे 100 सवाल पूछे जा रहे थे 200 मार्क्स के। लेकिन इस बार जो है, इस बार आपको चेंज दिखा है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मॉड्यूल वन में आपका देखो फर्स्ट सेक्शन जो होगा टीयर टू में वो किस रूप में होगा ये आप लोग समझना सेशन वन। इसके लिए आपका दो घंटा पंद्रह मिनट का समय सुनिश्चित किया गया है। आप लोग यहाँ पे देखो मैथमेटिक्स जो है आपका वो तीस यहाँ पे मार्क्स का सवाल तीस टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे मैथ्स के, और यहाँ पे रीजनिंग के ती, तीस सवाल पूछे जाएंगे, यानी कि कुल मिलाकर साठ सवाल आपसे पूछे जाएंगे सेक्शन वन में, और इसके लिए आपको एक घंटे का टाइम दिया जाएगा। और यहाँ पे आप लोग देखोगे टोटल यदि मैं मार्क्स की बात करूँ तो टोटल मार्क्स आपका सिक्सटी इंटू थ्री यानी कि एक सौ अस्सी मार्क्स का आपका सेक्शन वन का एग्जाम होगा। और यहाँ पे आपका सेक्शन टू का एग्जाम फिर कंडक्ट कराया जाएगा, और सेक्शन टू में आपसे इंग्लिश के पैंतालीस सवाल पूछे जाएंगे, जनरल अवेयरनेस के यानी कि जीके के जीए के पच्चीस सवाल पूछे जाएंगे, कुल मिलाकर सत्तर सवाल आपसे पूछे जाएंगे। और यहाँ पे सत्तर गुने तीन यानी कि एक क्वेश्चन तीन नंबर का, तो कुल मिलाकर दो सौ दस नंबर का आपका सेक्शन टू होगा। यानी कि सेक्शन वन आपने देखा एक सौ अस्सी, सेक्शन टू देखा आपने दो सौ दस, और उसके बाद आपका सेक्शन थ्री का एग्जाम होगा, वो आपका कंप्यूटर नॉलेज मॉड्यूल यानी कि कंप्यूटर का पेपर दो सौ यहाँ पे ट्वेंटी, ट्वेंटी क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि ट्वेंटी इंटू थ्री यानी कि सिक्सटी मार्क्स के होंगे। इसके लिए आपको पंद्रह मिनट का टाइम दिया जाएगा। यहाँ पे तीन सेक्शन में आपका एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा और यह जो तीनों सेक्शन है वो एक ही दिन में कंडक्ट कराए जाएंगे, इसलिए आप लोग यहाँ पे तैयारी कंटिन्यू रख सकती हो। और यहाँ पे टीयर थ्री डिस्क्रिप्टिव का कोई भी जिक्र नहीं किया गया है, यानी कि आप लोग मान लो कि डिस्क्रिप्टिव एग्जाम को फाइनली हटा दिया गया है SSC CGL के एग्जाम से। एग्जाम पैटर्न में कहीं भी एसएससी का जिक्र नहीं है। इसके बाद पेपर टू स्टैटिस्टिक्स का जो होता है यहाँ पे स्टैटिकल ऑफिसर के लिए, उसके बाद देखोगे आप लोग पेपर थ्री जो आपका डबल ए के लिए होता है वो ये सारे हैं। ये सब के लिए कंपलसरी नहीं होता है, ये इन्हीं दो पोस्ट के लिए कंपलसरी है, तो उसका यहाँ पे जिक्र है, लेकिन टीयर थ्री का कोई जिक्र नहीं है। यहाँ पे कहा जा रहा है कि आपका जो टीयर टू का एग्ज़ाम होगा उसमें आपका पेपर वन, पेपर टू और पेपर थ्री का एग्ज़ाम आपका सेपरेट शिफ्ट में कराया जाएगा, यानी कि अलग-अलग शिफ्ट में और अलग-अलग डेज में यहाँ पे कंडक्ट कराया जाएगा। यह भी कहा जा रहा है या तो शिफ्ट अलग होगा या फिर डेज अलग होगा। उसके बाद यदि पेपर वन की बात करूँ तो यहाँ पे कहा गया पेपर वन सभी के लिए कंपलसरी है, जबकि आप लोग यहाँ पे जानते हो वही सारे पुराने जो भी रूल है वही सारे रूल है, लेकिन यहाँ पे कुछ चेंजेस दिखा है तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो चेंज किस रूप में है, वो ये सारे चेंज हैं। सेक्शन वन, सेक्शन टू और सेक्शन थ्री को यहाँ पे कंप्लीट ऐड कर लिया गया है। तो आज के इस वीडियो में यहीं तक। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके शेयर करना। मैं आपको डिटेल एनालिसिस आपको कल तक प्रोवाइड करा दूंगा हर एक सेक्शन का। चलिए आज के इस वीडियो में यहीं तक। Thank you so much.